So once again welcome to my channel और मैं आज बताने वाला हूँ एक ऐसे footballer की कहानी जिनकी लाइफ स्टार्टिंग में कुछ और थी और फिर उन्होंने एक डिसीज़न लिया लाइफ में और उस डिसीज़न के बाद उनकी लाइफ पूरी तरह से चेंज हो गई। तो मैं बात कर रहा हूँ इंडिया के एक बहुत ही अच्छे footballer जो कि इंडिया के टॉप मिडफील्डर्स में से एक कहे जाते हैं, Eugeneson lyngdoh के बारे में। Eugeneson lyngdoh जो है वो meghalaya से है, shilong से। जो उनका अर्ली football करियर है वो shilong में ही था और वहाँ पर ही वो लोकल क्लब्स में खेला करते थे। इस तरह से उनका जो football करियर था वो धीरे धीरे ऊपर उठा। तो जैसा कि आपको पता है कि shilong में football काफ़ी डेवलप्ड है और वहाँ पर काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म प्लेयर्स को मिल जाता है। Eugeneson lyngdoh को भी वहाँ पे एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल गया था और वहीं पर ileague क्लब्स भी है। उनकी लाइफ में एक ऐसी सिचुएशन आई थी जहाँ पर उनको एक बहुत बड़ा डिसीजन लेना था, क्योंकि lyngdoh जो थे वो इलेक्ट्रॉनिकल और टेलीकम्युनिकेशन की इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे थे और वो लास्ट ईयर में थे और उन्होंने डिसीजन लिया कि मैं अब इंजीनियरिंग छोड़ दूंगा। तो आप सोच सकते हैं कि एक डिग्री उनकी कंप्लीट होने वाली थी और वहाँ पर उन्होंने वो बीच में छोड़ दी और अपने जो ड्रीम था उसको परस्यू करने के लिए वो आगे बढ़े। तो ऐसे उन्होंने एक बड़ा डिसीजन लिया और फिर एक ileague क्लब था shilong में ही, रंगदाजीत यूनाइटेड, वो क्लब से उन्होंने ileague खेला और उसके बाद वहाँ shilong से खेला। तो इस तरह से वो आठ सालों तक वहीं पर खेलते रहे। फिर उसके बाद उनको एक बहुत बड़ा ब्रेक मिला bengalurufc की तरफ से 2014 में। तो bengalurufc में जब वो गए तो उस सीजन में वो सबसे अच्छे प्लेयर, जो ileague सीजन था उसके सबसे अच्छे प्लेयर रहे और उन्होंने गोल स्कोर किए, असिस्ट किए और उनको और उस सीजन का उनको ileague का बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी मिला। और 2015 में उनको इंडिया का बेस्ट footballer का अवार्ड भी मिला जो AIFF की तरफ से दिया जाता है। आपको पता ही होगा कि isl स्टार्ट हुआ तो isl के फर्स्ट सीजन में lyngdoh नहीं खेल पाए और सेकंड सीजन में उनको punecity ने खरीदा जो कि 1.5 करोड़ में उनको खरीदा, जो कि बहुत एक बहुत बड़ी रकम थी। punecity के बाद उनको ATK जो उस टाइम एथलेटिको डी कोलकाता थी, उन्होंने उनको 1.10 करोड़ में खरीदा। इस तरह से आप देख सकते हैं कि वो एक engineering dropout से एक करोड़पति footballer बने और 2015 में ही उन्होंने इंडियन टीम के लिए डेब्यू भी दिया और इस तरह से वो आज इंडिया के टॉप फुटबॉलर्स में से एक कहे जाते हैं। और फिलहाल अभी lyngdoh east Bengal football club से खेल रहे हैं। अभी लास्ट कुछ ईयर से वो इंजरी के कारण उस तरह का परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं। वो 2019 का एशिया कप भी नहीं खेल पाए इंजरी की वजह से। तो I hope lyngdoh recover करेंगे और अपने उसी परफॉर्मेंस की तरफ वापस लौटेंगे। तो इस सीजन में हम देखेंगे कि lyngdoh और क्या बेहतर कर सकते हैं और क्या वो वापस इंडिया टीम में अपनी प्लेस बना पाएंगे। तो ये स्टोरी थी Eugeneson lyngdoh की, एक कॉलेज ड्रॉप आउट से करोड़पति footballer बनने की। तो lyngdoh एक बहुत ही अच्छा लेसन हम सबको देते हैं कि लाइफ में डिसीजन मेकिंग कितनी ज़रूरी है। lyngdoh ने अपनी लाइफ में एक डिसीजन लिया और आज वो उस मुकाम पे पहुंचे जो कई लोगों के लिए आज भी एक सपने जैसा है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और lyngdoh की स्टोरी ने आपको इंस्पायर किया होगा। For more videos you can subscribe to my channel and thank you for watching the video.